तो कैसे हैं आप? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में आपको डीटीएच की खराब सप्लाई से Amplifier बनाना सिखाऊंगा। जी हाँ, ये जो आप सप्लाई देख रहे हैं, अगर आपके पास भी ख़राब पड़ी हो तो इसे कभी फेंकिएगा मत, क्योंकि ये आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। इससे 20 वाट का ज़बरदस्त Amplifier आप अपने घर पे बना सकते हैं, यानी कि म्यूजिक सिस्टम इससे बना सकते हैं। आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, इसमें आपको डिटेल से बता दूंगा किस तरीके से बनाना है और किस तरीके से इसकी वायरिंग करनी है। यहाँ पर जो आप सप्लाई देख रहे हैं ये डीडी फ्री डिश की है। यहाँ पर इसमें दो वर्जन आते हैं, एक ये वाली सप्लाई आती है और एक ये वाली। इसमें कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, सिर्फ जो अंतर आप देख रहे हैं वो आप देख लीजिए सामने, बिल्कुल आपके सामने है अंतर। बस यहाँ तक ये सप्लाई इसी की तरह है, ये और ये सप्लाई यहाँ तक इसी की तरह है। इसका आउटपुट यहाँ पर आपको मिल रहा है तो इसका आउटपुट यहाँ पर मिल रहा है, बिल्कुल सेम सेम है। अंतर है तो कहाँ पे है, इधर से नीचे तक को। ये देखिए, बस यहाँ पर इसमें एक्स्ट्रा ये चीज़ दे दिया गया है, यानी कि ये Amplifier का ये बोर्ड यहाँ पर दिया गया है। इस Amplifier बोर्ड में जो आईसी लगी है वो ज़बरदस्त आईसी होती है। इसमें हमें हमिंग या फिर कोई भी एक्स्ट्रा फालतू नॉइज सुनने के लिए नहीं मिलती, क्योंकि ये जो Amplifier आईसी है 2025 आईसी इसका नाम है। इसके आईसी का जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है। इसमें हीट सिंक की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इंटरनल थर्मल हीट सिंक इसके अंदर होती है। इस बारे में डिटेल्स वीडियो मैंने बनाई है काफ़ी बार, इसकी वायरिंग पर भी। अगर इसके बारे में आप डिटेल वीडियो चाहते हैं तो उसका लिंक मैं दे दूंगा। बस इसी आईसी का यहाँ पर काम रहता है। यहाँ पर करना क्या है, देखिए इस आईसी को यहाँ से 12 वोल्ट मिलता है। इस कनेक्टर के पास में एक और कनेक्टर होता है, यहाँ से 12 वोल्ट इस आईसी को मिलता है, जिससे आईसी ऑपरेट होती है। अभी आपका डीटीएच खराब होता है तो उसमें से कुछ भी आउटपुट वोल्टेज नहीं निकलती। आउटपुट वोल्टेज ना होने की वजह से या तो आपकी आईसी का प्रॉब्लम हो सकता है या तो आपके किसी अदर कंपोनेंट्स का प्रॉब्लम हो सकता है। तो वहाँ पर आज मैं इसका रिपेयरिंग का वीडियो नहीं बनाऊंगा, रिपेयरिंग का वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं आपको ज़रूर दे दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे। अब यहाँ पर जब ये सप्लाई ख़राब हो जाती है तो आप इसको फेंक देते हैं या फिर रिपेयर नहीं हो पाती तो फेंक देते हैं। लेकिन इसको फेंकने से पहले आप यहाँ पर इस वाले बोर्ड को अगर आपके पास है तो चेक कर लीजिएगा। तो ये जो ये जो पार्ट रहता है ये Amplifier का पार्ट रहता है, इसको आप जस्ट उल्टा करवा के दिखाऊं तो अगर चाहें तो आप इतना इसको कट कर सकते हैं। देखिए इतना यहाँ से ऊपर को कट करके अलग कर सकते हैं, इधर से काट के इस वाले पार्ट को निकाल सकते हैं। और ये जो पार्ट है कुछ इस तरह का दिखता है निकालने के बाद। यहाँ पर किसी किसी Amplifier में इसी के साथ अटैच करके दे दिया जाता है और किसी किसी Amplifier में इसको बॉक्स के साथ में अलग से लगाया जाता है। बस इसमें यही डिफरेंस रहता है। अब यहाँ पर लगाया है तो आप इसका इस्तेमाल Amplifier की तरह कर सकते हैं। तो देख लीजिए, आपको मैं बता दिया, इसमें वायरिंग करना कोई भी मुश्किल काम नहीं होता है। एक यहाँ पर कनेक्टर मिलता है जिसमें आपने 12 वोल्ट देना होता है और बहुत ही ज़बरदस्त बात ये है कि ऐसी 3 वोल्ट से लेके 12 वोल्ट तक की सप्लाई में आसानी से वर्क करती है। मिनिमम आपको 3 वोल्ट इसमें देना है तो भी ये काम कर जाएगी। ठीक है, आ, हमारे पास अभी 12 वोल्ट है, अच्छी परफॉर्मेंस के लिए हम 12 वोल्ट और 2 एम्पियर के चार्जर का या फिर दो एम्पियर से ऊपर की बैटरी का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर 12 वोल्ट हम दे देंगे। अगर आपको यहाँ पर समझ में ना आए तो प्लस माइनस कहाँ पे देना है, इसको जस्ट उल्टा कीजिए और उल्टा करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर देखिएगा ये जो ट्रैक है, जो वाला ट्रैक आईसी के सोलहवें नंबर की पिन पे जा रहा है वो पॉजिटिव होता है, यानी कि इस आईसी में सोलहवें नंबर की पिन पे प्लस वोल्टेज जाता है। ये है सोलहवें नंबर का पिन, इसमें हमारा प्लस वोल्टेज जाएगा, यहाँ पर प्लस लगेगा। ये जो यहाँ पर ट्रैक आ रहा है ये देखिए कहाँ से घूमते हुए आ रहा है, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक एक रेजिस्टेंस लगी हुई है देखिए, और ये जो रेजिस्टेंस है ये देखिए यहाँ पर एक कनेक्टर लगा हुआ है, देखिए यहाँ पर जस्ट उल्टा करता हूँ, ये देखिए यहाँ से आ रहा है बारह वोल्ट, समझ गए, बारह वोल्ट यहाँ से आ रहा है। तो आप चाहें तो पहले एक काम कीजिए, यहाँ पर इस ट्रैक को कट कर दीजिए ताकि ऊपर से कोई भी आने वाला वोल्टेज या फिर इधर से कोई भी वोल्टेज ऊपर तक ना जाए। ऊपर कहीं शॉर्टिंग हो रही होगी तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पर इस ट्रैक को इस तरीके से आप कट कर सकते हैं ताकि नीचे और ऊपर वाले बोर्ड का कोई भी यहाँ पर संबंध ना बचे। इस तरीके से आप इस ट्रैक को कट कर दीजिएगा। देखिए इस तरीके से आपने ट्रैक को कट कर लेना है। तो अब यहाँ पर आपने बारह वोल्ट देना है। तो आपको मैं आईसी के सोलहवें नंबर की पिन भी गिनवा देता हूँ। इस तरीके से आईसी की पिन गिनी जाती है, इस तरीके से देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इसमें थोड़ा सा जो लिखा हुआ है मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। जो लिखा हुआ है उसको इस तरीके से रखना है आपने, ठीक है, इस तरीके से रखना है। और ये ये कट का निशान इस तरफ को होना चाहिए और यहाँ से गिनना स्टार्ट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, ऊपर सबसे लास्ट में सोलहवें नंबर, इस तरीके से गिनना है। देखिए गोल करके यहाँ पर रुकना है। तो ये जो पिन है यहाँ पर हमारा बारह वोल्ट का सप्लाई जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब हमारा जो नेगेटिव या फिर माइनस का जो वोल्टेज रहेगा, जो ग्राउंड का रहेगा, वो इस पॉइंट पे जाएगा। ये जो ग्राउंड का पॉइंट है यहाँ पर बीच की दो पिन और बीच की दो पिन, दोनों की बीच बीच की इधर इधर की पिन से जुड़ा रहेगा। पिन की अगर संख्या बताऊं तो आपको यहाँ से गिनेंगे आप एक दो तीन चार पाँच, चार और पाँच और नौ दस ग्यारह बारह तेरह, बारह तेरह और चार पाँच वाली पिन से ग्राउंड रहेगा। ये दो बीच का जो पिन देख रहे हैं ना, ये आपका ग्राउंड से कनेक्टेड रहता है। तो यहाँ पर ये हो गया, यहाँ पर हमने बारह वोल्ट देनी है। और उसके बाद हम आउटपुट और इनपुट का कहाँ पे होगा, ये तो वैसे यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं, इसके इनपुट के लिए ये दिया गया है तीन और आउटपुट के लिए यहाँ पर चार दिए गए हैं। ये डुअल चैनल आईसी होती, एक स्टीरियो आईसी है जिसमें आपको लेफ्ट राइट चैनल मिलते हैं। इनपुट के लिए आपको तीन पिन मिलेंगी, यानी कि यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आप इनपुट करेंगे, यानी कि अगर इसमें आप ब्लूटूथ का यहाँ पर कार्ड लगा रहे हैं तो ब्लूटूथ से, कि जो ब्लूटूथ से तीन वायर आ रही है, यानी कि लेफ्ट राइट ग्राउंड यहाँ से जो सिग्नल आ रहे हैं वो मैंने इस टाइप का कनेक्टर लगा लिया है, उस कनेक्टर को हम यहाँ पे लगा लेंगे इनपुट में। अब हमें कैसा पता चलेगा कि यही कनेक्टर इनपुट का है, तो उसका भी मेरे पास यहाँ पर पूरी पिन संख्या है, मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए, यहाँ से इन तीनों पिन से यहाँ से ट्रैक करेंगे आप, ये देखिए यहाँ पर और यहाँ से एक रेजिस्टेंस आपको मिलेगा। रेजिस्टेंस जो है आपकी इनपुट कराता है, यानी कि जहाँ पे भी आपको जिस पिन पे भी रेजिस्टेंस मिलेगा वो आपका इनपुट की पिन रहेगी। और आउटपुट, आउटपुट के लिए आपको कैपेसिटर मिलेंगे। देखिए यहाँ पर चार पिनें हैं, तो चार पिनों को अगर हम ट्रैक करेंगे तो वहाँ पर हमारे कैपेसिटर लगे होंगे। तो बीच की दो ग्राउंड होंगी और ये लेफ्ट का ये राइट का, ठीक है। यानी कि ये दो आपके लेफ्ट को कंट्रोल करेंगी, ये दो आपके राइट को कंट्रोल करेंगी, यानी कि राइट का आउटपुट करवाएंगी। इस पिन को मैं ट्रैक करूँ, यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या लगा हुआ है, इसको जस्ट उल्टा करेंगे तो एक कैपेसिटर यहाँ पर लगा हुआ है। तो कैपेसिटर जहाँ पे लगा रहता है वो आपका आउटपुट का होता है, और जहाँ पे रेजिस्टेंस लगा रहता है वहाँ पर इनपुट का आपको पिन ढूंढना है। अगर मैं, अगर आपको आईसी में पिन संख्या बताऊँ इनपुट की, तो इनपुट की जो पिन संख्या है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगा है, यहाँ से यहाँ तक एक रेजिस्टेंस है, ये वाला लगा हुआ है, और यहाँ पर देखिए ये वाली इनपुट है, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, सात और दसवें नंबर की पिन हमारी इनपुट करती हैं। दसवें नंबर की राइट की और सातवें नंबर की लेफ्ट की इनपुट के लिए लगी रहती है, आमने सामने की। और स्पीकर के लिए यहाँ पर, स्पीकर के लिए आमने सामने की वाली, दूसरे नंबर की और पंद्रहवें नंबर की, ठीक है, दूसरे नंबर की और, और पंद्रहवें नंबर की हमारी आउटपुट करती हैं। बहुत ही सिंपल है। आमने सामने की ये दो पिन आउटपुट के लिए हैं, इधर की दो पिन इनपुट के लिए हैं। इनमें रेजिस्टेंस लगी है, इनपुट होगा, कैपेसिटर लगा है, आउटपुट होगा। बहुत ही सिंपल है, इस बारे में डिटेल वीडियो बना है मैंने यहाँ पर आपको वैसे तरीके से समझा दी, दूसरी वीडियो नहीं भी देखते हैं तो आप यहाँ पर समझ जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने आ, ये जो है यहाँ से जो सिग्नल आ रहा है इसको यहाँ पर इनपुट कराऊंगा। उससे पहले यहाँ पर 12 वोल्ट के मैं चार्जर को कनेक्ट करूँगा और यहाँ पर स्पीकर को भी मैं साथ में कनेक्ट करूँगा। दो चैनल की आईसी है तो यहाँ पर दो स्पीकर मेरे पास हैं, तो दोनों स्पीकर को मैं चलाऊंगा। स्पीकर के लिए एक स्पीकर हम यहाँ पर दो पॉइंट के साथ जोड़ेंगे और दूसरे स्पीकर को हम लास्ट के दो पॉइंट के साथ जोड़ेंगे। चलिए सबसे पहले वही काम करते हैं। यहाँ पर हमने स्पीकर के कनेक्शन करने हैं। एक चैनल को यहाँ पर जोड़ेंगे और दूसरे चैनल को दूसरी जगह पर जोड़ेंगे। बहुत ही सिंपल और बहुत ही सस्ता Amplifier है और 20 वाट आउटपुट करता है। मैं आपको फिर से दोहरा दूं, 20 वाट Amplifier आउटपुट करता है। बहुत ही ज़बरदस्त इसमें साउंड है। ये साउंड जो है आपको पूरा बेस ट्रेबल के साथ मिलेगा, ऐसा नहीं कि आपने लगा लिया तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसमें ज़बरदस्त साउंड आपको मिलता है, क्योंकि ये आईसी जो है अपने आप में ही बहुत ही सारी खूबियाँ इस आईसी की हैं। इसके बारे में मैं डिटेल वीडियो पहले भी बना चुका हूँ, उसे चाहे तो आप देख सकते हैं। तो देखिएगा मैंने यहाँ पर इसे कनेक्ट कर लिया है।
तो बस यही हमारा कनेक्शन होना था और हो चुका है। दो स्पीकर हमारे यहाँ पर लग चुके हैं। बहुत पहले मैंने इसका एक छोटा सा वीडियो बनाया था, उस पर बहुत लोग बोलने लगे कि ऐसा नहीं होता है। तो दोस्तों जो जो 20-25 आईसी होती है, ये सबसे सुपर Amplifier वाली आईसी मानी जाती है अपने आप में। इसमें बहुत ही कम हमिंग हमें मिलती है। जैसे कि बासठ तिरासी में अगर प्रॉपर फिल्ट्रेशन ना हो तो हमिंग आने लगती है, बट इसमें हमिंग की कोई भी समस्या देखने के लिए नहीं मिलती है। तो चलिए इसको मैं यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पर पहले मैं 12 वोल्ट के लिए एक चलिए एक एस एम पी एस की मदद से इसको 12 वोल्ट देता हूँ। तो यहाँ पर प्लस माइनस को मैं लगाता हूँ। प्लस माइनस आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया कैसे आपने कनेक्ट करना है। प्लस को यहाँ पर मैं सोलहवें नंबर की पिन से सोल्डरिंग कर लूँगा और माइनस को मैं यहाँ पर जो ग्राउंड की पट्टी है इससे मैं कनेक्ट कर लूँगा। तो बहुत ही सिंपल इसके कनेक्शन होते हैं। अगर आपको इस पर कोई भी सवाल पूछने हैं तो बिल्कुल आप पूछ सकते हैं। सॉरी, इसमें प्लस मुझे देना था, ध्यान से कनेक्शन करने हैं। और इस तरफ को मैंने माइनस का या फिर ग्राउंड का कनेक्शन करना था। तो चलिए वायर इस इधर पर टच ना हो, इस बात का मैं ख्याल रखूँगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा हट के इस वाले पॉइंट में मैं इसको सोल्डरिंग कर लूँगा। तो ये हमारा कनेक्शन हो चुका है। मैंने यहाँ पर ग्राउंड ना देके थोड़ा सा हट के यहाँ पर दे दिया है, क्योंकि यही पट्टी यहाँ तक जा रहा है। तो यहाँ पर एक खुला वायर था, इसलिए मैंने थोड़ा सा सेफ्टी पर्पज़ से इधर को इसको सोल्डरिंग कर लिया है। तो चलिए अब इसको मैं ऑपरेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। बिल्कुल इसकी लाइव आपको टेस्टिंग दिखाऊंगा। तो देखिए अब यहाँ पर इसे ऑन करने के लिए मुझे 5 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी, बट मेरे पास यहाँ पर एक बैटरी है, इसकी मदद से मैं इसको ऑन करूँगा। देखिए उससे पहले मैं यहाँ पर इसको ऑन कर लेता हूँ, इस Amplifier को ऑन कर लेता हूँ। मैं इस चार्जर पे वोल्टेज दे देता हूँ। तो यहाँ पर ऑन हो चुका है। इधर हमिंग का साउंड सुनाई दे रहा है, मैं आपको सुनाना चाहूँगा। देखिए जैसे कि आपको पता है यहाँ पर ए एक्स के पॉइंट पे उंगली टच करने से हमिंग आती है। देखिए सुनिएगा, शायद से आपको सुनाई दे रही होगी। अब मैं बैटरी को यहाँ पर कनेक्ट करूँगा तो आप प्रॉपरली सुन सकते हैं। देखिए ये ऑन हो जाएगा और यहाँ से सिग्नल वहाँ पर चला जाएगा। देखिए
Bluetooth mode.
Bluetooth mode ये ऑन हो चुका है। और यहाँ पर एक सेकंड में आपको एफएम भी सुनाता हूँ। ये रिकॉर्ड है,
FM mode.
ये एफएम मोड
AUX mode. Bluetooth mode.
आप सुनेंगे, बिल्कुल भी हमिंग आपको नहीं आ रही होगी। देखिए सुन रहे हैं आप, बिल्कुल भी हमिंग इसमें नहीं मिलती है। बहुत ही ज़बरदस्त ये Amplifier होता है। तो एक ख़राब डीटीएच के Supply से मैंने आपको एक Amplifier बनाना भी सिखा दिया है। अब मैं एक सॉन्ग यहाँ पर आपको चला के सुनाना चाहूँगा, सब कुछ मैं क्लियर दिखाऊं तो बेहतर रहेगा। एक सेकेंड,
FM mode.
X Bluetooth mode.
चलिए एक ब्लूटूथ को यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ, मैं आपको उसके बाद दिखाता हूँ। फाइनली यहाँ पर मोबाइल को मैंने कनेक्ट कर लिया है ब्लूटूथ के साथ। अब यहाँ पर मैं आपको सॉन्ग प्ले करके सुनाता हूँ। एक बार मैं सब कुछ आपको क्लियर दिखा दूँ। काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर यहाँ पर ये नहीं होता, क्योंकि जिन्हें जानकारी नहीं इस बारे में तो वो लोग कमेंट्स कर सकते हैं, बट क्लियर आपको दिखाता हूँ। देखिए ये बारह वोल्ट की वायर हमारी आ रही है, इसके साथ में अटैच है। ये हमने इसको सप्लाई देने के लिए इस्तेमाल करी है। जैसे कि मैं इसको चेक करके भी आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर बारह वोल्ट प्रॉपर मिल रही कि नहीं, ठीक है, ताकि आपका कन्फ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाए। यहाँ पर मल्टीमीटर है और शायद आप, आपको मल्टीमीटर भी दिख रहा होगा। एंड यहाँ पर आपको मैं चेक करवाता हूँ एक्यूरेट बारह वोल्ट मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। आप लोग बोलेंगे कि यहाँ पर देखिए बारह वोल्ट यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो ये जो है हमारी बारह वोल्ट की वायर है, तो बारह वोल्ट से हमारा ये ऑन हो रखा है और इस बैटरी से हमारा ये ऑन हो रखा है। बाकी आपको मैंने क्लियर सब कुछ दिखा दिया है। तो चलिए अब सॉन्ग को प्ले करते हैं। इसमें तो यहाँ पर आपको मैंने दोनों चैनल पर सुना दिया, पर्दा दबाया ताकि आपको लगे कि यहाँ पर साउंड एक चैनल से चल रहा है, ठीक है। सॉन्ग को और ज़्यादा प्ले नहीं कर पाऊंगा क्योंकि आजकल कॉपीराइट का थोड़ा समस्या आ रहा है, तो इस वजह से सॉन्ग को ज़्यादा देर तक प्ले नहीं करूँगा। बाकी मैंने आपको डिटेल से बता दिया कि किस तरीके से कनेक्शन किया जाती है, किस तरीके से इसको चलाया जाता है। बहुत ही सिंपल तरीका है, अगर आप लोग सीख जाएँ तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं सीख पाए तो कमेंट कीजिएगा और दूसरा तरीका आप अपनाऊंगा ताकि आप लोग और ज़्यादा तरीके से अच्छे तरीके से सीख सकें। Thank you so much for watching this video and प्यारा सा कमेंट आपकी तरफ से होना चाहिए।